आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज लाडली लक्ष्मी उत्सव में लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 का शुभारंभ करेंगे। भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में शाम साढ़े छह बजे लाडली लक्ष्मी उत्सव का राज्य स्तरीय कार्यक्रम होगा। इसमें लगभग साढ़े सात हजार लाडली लक्ष्मी बेटियाँ उपस्थित रहेंगी। साथ ही सभी जिले, विकासखंड, ग्राम पंचायत और नगरीय निकायों से भी लाडली लक्ष्मियाँ और जनप्रतिनिधि वर्चुअली जुड़ेंगे। श्री चौहान लाडली बेटियों से सतत संवाद स्थापित किए जाने के लिए लाडली ई संवाद ऐप का लोकार्पण भी करेंगे। इस संवाद ऐप में सभी बेटियों को समग्र आईडी के माध्यम से शिक्षा पोर्टल से जोड़ा जाएगा, जिससे उनकी शैक्षणिक स्थिति की निरंतर ट्रैकिंग हो सकेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि राज्य सरकार बच्चियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए दृढ़ संकल्पित है।
मैं तो अपनी बेटियों को देख के मेरा तो रोम रोम पुलकित हो जाता है, जीवन धन्य सफल और सार्थक लगता है, क्योंकि इन्हीं बेटियों को गोद में खिलाया था मैंने और लाडली लक्ष्मी का सर्टिफिकेट दिया था। अब वो बेटियाँ बड़ी हो गई हैं तो बेटियों को देख के मन आनंद और प्रसन्नता से भर जाता है और मैं तो बेटियों में हमेशा देवी देखता हूँ।
गौरतलब है कि लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 में बेटियों को उच्च शिक्षा के लिए प्रोत्साहित कर उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए अभिनव पहल की गई है। योजना में बेटियों का आत्मविश्वास बढ़ाने, आर्थिक सशक्तिकरण, कौशल संवर्धन और उनके पोषण, स्वास्थ्य और शिक्षा के साथ उनके अधिकारों के संरक्षण के लिए उल्लेखनीय कार्य करने वाली ग्राम पंचायतों को सम्मानित करने का निर्णय भी लिया गया है। इससे समाज में बालिकाओं के प्रति सकारात्मक सोच में वृद्धि होगी। बालिकाओं की सर्वोत्तम देखभाल करने वाली ग्राम पंचायतों को लाडली फ्रेंडली ग्राम पंचायत घोषित किया जाएगा। लाडली बालिकाओं को कक्षा बारहवीं के बाद स्नातक अथवा व्यावसायिक पाठ्यक्रम में जिसकी अवधि न्यूनतम दो वर्ष होगी, प्रवेश लेने पर दी जाने वाली प्रोत्साहन राशि दो समान किस्तों में दी जाएगी। उच्च शिक्षा में स्नातक डिग्री अध्ययन या व्यावसायिक डिप्लोमा के लिए शिक्षण शुल्क का वहन राज्य शासन द्वारा किया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज सुबह दतिया पहुँचे। यहाँ पर प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने उनकी अगवानी की। इसके बाद योगी आदित्यनाथ पीताम्बरा पीठ पहुँचे, जहाँ उन्होंने माँ बगलामुखी की पूजा अर्चना की। इसके साथ ही उन्होंने महाभारत कालीन वनखंडेश्वर महादेव का जलाभिषेक भी किया। पीठ के आचार्य चंद्रमोहन दीक्षित चंदा गुरु ने पूजा अर्चना कराई। इस दौरान यूपी सरकार के मंत्री स्वतंत्र देव सिंह भी उनके साथ मौजूद रहे।
आज विश्व थैलेसीमिया दिवस है। थैलेसीमिया से पीड़ित रोगियों के संघर्ष का सम्मान करने के लिए हर साल 8 मई को यह दिवस मनाया जाता है। लोगों को इस बीमारी के बारे में जागरूक करने के लिए भी यह दिवस मनाया जाता है। रक्त विकार की इस बीमारी में शरीर पर्याप्त रूप से हीमोग्लोबिन बनाने में विफल रहता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने लोगों से थैलेसीमिया के प्रति जागरूकता पैदा करने की दिशा में काम करने का संकल्प लेने का आह्वान किया है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने मदर्स डे पर सभी माताओं को शुभकामनाएँ दी हैं। ट्वीट संदेश में श्री नायडू ने कहा कि माताएँ आदर्श, प्रेम, दया और निस्वार्थ बलिदान की प्रतिमूर्ति है। उन्होंने कहा कि इस दिन और हर दिन हमारे जीवन को साकार करने में माताओं और उनके महत्वपूर्ण योगदान का उत्सव मनाने का आग्रह उन्होंने किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मातृ दिवस पर शुभकामनाएँ देते हुए सोशल मीडिया पर संदेश दिया है। श्री चौहान ने कहा है कि माँ ही पहली गुरु है जो हमें सत्य, निष्ठा और परिश्रम के संस्कार देकर मानवता के कल्याण के लिए सृजित करती हैं। बात करेंगे मौसम की। प्रदेश में मौसम का मिजाज एक बार फिर बदलने वाला है। अब तक ग्वालियर, चंबल, भोपाल और सागर में गर्मी से राहत देने वाले बादल अब उज्जैन, इंदौर और नर्मदापुरम से शिफ्ट हो जाएँगे। ग्वालियर, चंबल, सागर और बुंदेलखंड में आज से पारा चढ़ने लगेगा। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक वेद प्रकाश सिंह ने बताया है कि 12 से 14 मई तक बादलों के कारण तापमान फिर नीचे आएगा। इसके बाद 15 से 26 मई तक एक बार फिर गर्मी का दौर शुरू होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। जबलपुर जिले के मझौली तहसील के ग्राम लड़ोई में लगभग चौदह हेक्टेयर शासकीय भूमि को अतिक्रमण से मुक्त कराया गया। शिवपुरी जिले के निर्वाचन से संबंधित कर्मचारियों की बैठक आयोजित की गई, जिसमें बताया गया कि श्रेष्ठ कार्य करने वाले बीएलओ को मानदेय के अतिरिक्त पुरस्कृत किया जाएगा। और Madhya Pradesh sub junior hockey team में आगरमालवा जिले के रघुवीर यादव का चयन हुआ है। रघुवीर जिले से हॉकी टीम में चयनित होने वाले पहले खिलाड़ी हैं। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए। नमस्कार।